अठारवा पाठ आओ पत्रिका निकालें। प्रिष्ठ संख्या 116 से 118 तक अब प्रस्तुत है पाठ आओ पत्रिका निकालें। बहुत से बच्चों को लेखक बनने का शौक होता है। अपना नाम पत्रिकाओं में छपा देखने का, बड़े होने पर अपने नाम की किताब छपी देखने का। यह कोई बुरी बात नहीं, बलकि अच्छी बात है। लिकिन इसके लिए तैयारी जरूरी है। जैसे खिलाडी बनने के लिए जरूरी है। दुनिया के अधिकतर बड़े लेखकों ने अपनी पत्रिकाओं निकाली हैं। तुम भी अपनी पत्रिका निकाल सकते हो। बाजार से रूलदार कागज ले आओ। अपने भाई बहनों से, अपने स्कूल और मुहले के साथियों से बात चीत करो उनसे कहो कि पत्रिका निकालने जा रहे हो। वे तुम्हारी पत्रिका के लिए कुछ लिखें। कविता, कहानी, लेख, चुटकुले, जो भी जी में आए। इसके लिए तुम्हें अपनी रचना दे दें। जब सारी रचना इकठी कर लो, तब उसे साफ साफ हाथ से रूल दार कागस पर लिख लो। या तुम्हारे साथियों में जिसकी हस्त लिपी बढ़या हो, उससे लिखवा लो। अगर कोई ड्रॉइंग या पेंटिंग बनाना चाहे, तो उसी साइज के बिना रूल वाले कागस पर उससे बनवा लो। फिर उसे रचनाओं के बीच बीच मे लगा लो। सब को इकठा कर खुद ही सीलो। पत्रिका को खोबसूरत बनाने के लिए उसका कवर मोटे कागस का रखो। और उस पर रंगीन कागस व रंग से सजावट कर लो। अपनी पत्रिका का कुछ नाम रख लो। प्रिष्ठों पर नमबर डाल लो। शुरू में एक स सूची बना लो। किस प्रिष्ठ पर किसकी रचना है वहां लिख दो। पर तुम्हारी पत्रिका कितनी छोटी बड़ी हो या कितने लोग कितना लिखेंगे इसके हिसाब से तै करो। रंगीन पैंसिलों से हर प्रिष्ठ का हाशिया बेल बूटेदार बना सकते हो। कोशिश करो कि तुम्हारे साथ ही लेखक अपना सोच कर लिखें। जो न लिख पाएं वह दूसरे किसी लेखक की रचना लिखें। लेकिन चोरी न करें। उस लेखक की रचना है यह लिख दें। अपनी पत्रिका निकालने के लिए तुम पांच बाते जरूर ध्यान में रखो। एक, हिज्जे, दुरुस्थों और भाषा और व्याकरण की अशुध्या ना हो। किसी बड़े को पहले दिखा सकते हो। दो, अपनी लिखी मौलिक रचना को लेक, कहानी, कविता, जो कुछ भी हो पहला स्थान दो। दूसरे की प्रिय रचना को दूसरा स्थान द चोरी की रचना मत दो। तीन, लिखने लिखाने से पहले यदि साथी लेखक चाहते हों, तो उनसे बात कर लो। क्या लिख रहे हैं, उस पर साथ मिलकर विचार कर लो। चार, तुम अपनी पत्री का निकाल रहे हो, अतहे संपादक होने का घमंड मत करो, बलकि अपने लेखकों को प्यार करो, उन्हें आदर सम्मान दो, कमजोर रचना को ठीक करना हो, तो उनको बता दो। पांच, पत्री का लिखावट और सजावट में जितनी खूबसूरत बना सकते हो, बनाओ। जब तुम्हारी पत्री का सिल सिला कर तैयार हो जाए, तो सारे लेखक साथियों को इकठा करो, और यदि माँ चाय पकोड़ी का जुगाड कर दें, तो क्या कहने। पत्री का के अंत में कुछ प्रिष्ट कोरे छोड़ना न भूलना। इस पर अपने माता पिता, अध्यापक या आसपास के कुछ छोटे बड़े लेखक हो, तो उनसे उनकी राय लिखवा लेना। फिर स्कूल खुलने पर अपने अपने शिक्षकों को भी दिखाना। उनकी राय लिखवाना। यदि चाहो तो अपने स्कूल के प्रमान पत्र के साथ हमें अपनी पत्री का निकालने की सूचना देना। वैसे दुनिया के बड़े लेखकों ने अपने खुशी के लिए शुरू शुरू में अपने हाथ से लिखी पत्रिकाएं निकाली हैं। किसी नाम के लिए नहीं चाहो तो उनका यह रास्ता अख्तियार कर सकते हो। हमारी शुब कामनाएं अभी से ले लो। लेखक सरवेश पिश्वर दयाल सकसेना